ॐ अज्ञानतिमिरान्धस्य ज्ञानञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मिलितं येन तस्मै श्रीगुरुवे नमः। ॐ नमो भगवते वासुदेवाय। ॐ नमो भगवते वासुदेवाय। ॐ नमो भगवते वासुदेवाय। Srimad Bhagavatam दूसरा कैंटो, पांचवा अध्याय, तेरहवां श्लोक। विलज्जमानया यस्य स्थातुम ईक्षा पथे अमुया विमोहिता विकथे विक, विकथन्ते मम अहम इति दुर्धिया। भगवान की भ्रामिका, भ्रमित करने वाली शक्ति, माया जिसको हम कहते हैं, अपनी स्थिति से लज्जित होने के कारण सामने ठहर नहीं पाती है भगवान के। हाँ, जहां बिल्कुल साफ साफ लिखा है कि माया कैसे भगवान को प्रभावित कर सकती है भला, क्योंकि माया तो भगवान की शक्ति है। अब भगवान की शक्ति ही अगर भगवान को प्रभावित कर ले तो शक्ति भगवान बन जाएगी ना। हम्म, तो इसलिए माया जो है सबको भ्रमित करती है, लेकिन भगवान के सामने लज्जित होकर खड़ी है। लेकिन जो लोग इसके द्वारा मोहित होते हैं वो क्या करते हैं, यह मैं हूं, ये मेरा है, इन विचारों में लीन रहने के कारण व्यर्थ की बातें करते हैं। हम्म, तो ये भी लैक ऑफ सेल्फ रियलाइजेशन है, जब हम समझते नहीं कि हम आत्मा हैं, भगवान के अंश हैं, तो शरीर को अपना मानते हैं और शरीर से रिलेटेड वस्तुओं को मेरा मानते हैं, मेरे बच्चे, मेरा परिवार, मेरा घर। हम्म? तो ऐसी व्यर्थ बातों में लगे रहते हैं। कौन लोग? जो इस माया द्वारा मोहित हो जाते हैं, हम्म, जो कि इस शरीर को ही स्वयं को मान लेते हैं कि I am this body. द्रव्यम कर्म च कालश्च स्वभाव जीव एव च वासुदेव परो ब्रह्मन चान्यो अर्थो अस्ति तत्वतः। सृष्टि के पांच मूल अवयव, हाँ पांच मूल तत्व, शाश्वत काल द्वारा उनसे उत्पन्न अन्योन्य क्रिया तथा जीव का स्वभाव, ये सब भगवान वासुदेव के भिन्नांश हैं। और सच बात तो यह है कि इनका कोई अन्य महत्व नहीं है। हुँ? भगवान गीता में कहते हैं कि जो भी ये तो ये तो भौतिक मटेरियल तत्व हैं, स्पिरिचुअल तत्व हैं, ये सारे जगत जो हैं वो मेरे ही अंश हैं। भूमि वा, वायु नलो आपो, भगवान कहते हैं ये जो पांच भौतिक तत्व हैं मेरी भिन्न शक्ति है, इसके ऊपर मेरी एक और शक्ति है। हाँ, तो भगवान की लोअर शक्ति को हम कहते हैं माया शक्ति, हाँ, और भगवान की हायर शक्ति या प्राकृतिक शक्ति या अपरा शक्ति, और भगवान की आध्यात्मिक शक्ति को हम कहते हैं पराशक्ति। तो पराशक्ति इस अपरा शक्ति के हायर है, सुपीरियर है। तो ये मटेरियल जगत जो है ये भगवान की माया शक्ति है, अपरा शक्ति है, जो कि टेम्परेरी है। जो कि टेम्परेरी का मतलब है टेम्परेरी कोई रूप लेती है और फिर रूप समाप्त कर लेती है। जैसे कि मिट्टी का आप कुछ दिया बनाएं, बर्तन बनाएं, या कई बार बच्चे मिट्टी के खिलौने बनाते हैं, क्ले आती है, कभी वो सांप बनाते हैं, फिर मिटा देते हैं, ऐसा गोला बना देते हैं, गोले से फिर एक बतख बनाते हैं, फिर गोला बना लेते हैं। देखा आपने बच्चों को, फिर उससे कुछ और बना लेते हैं। उसी प्रकार से ये जगत जो है मैनिफेस्ट होता है अलग अलग रूपों में, फिर एक महत्व तत्व बन जाता है, यानी कि गोला जैसा बन जाता है, समझ लीजिए। फिर उससे कई चीज़ें वैरायटी पैदा होती है, फिर एक गोला बन जाता है। तो भगवान भी इस तरह से सृष्टि की रचना और संहार करते चले जाते हैं। हाँ, तो ये ये जो ये जो सृष्टि है, ये जो भौतिक जगत है, ये भगवान की भिन्न अंश, भिन्न शक्ति है। और सच बात तो है कि इसका कोई और महत्व नहीं है। वास्तव में ये भिन्न, ये जो शक्ति बनाई गई, इसका पर्पज ही एक है, it's like a temporary house, जो कि हम जैसे लोगों को मिलता है ताकि हम अपनी इच्छाओं को पूरी करने के लिए संघर्ष कर सकें। मना षष्ठ इंद्रियाणि प्रकृति स्थानी कर्षति। हम अपने मन और पांच इंद्रियों के साथ यहाँ पर कठिन संघर्ष कर रहे हैं। हाँ, और जो जो इस संघर्ष में जीत जा रहा है उसको बड़ा मजा आ रहा है। जैसे आपने देखा हडल रेस होती है, हडल रेस देखी आपने, बड़ा मजा आता है लोगों को हडल रेस करने में। हाँ, अगर किसी को बोला जाए कि आपको वहां से भाग के यहाँ पर आना है तो कम लोग इंटरेस्टेड होंगे। अगर आपको बोला जाए बीच में हडल रेस है, बीच में जंप मारनी है, फिर बीच में कुछ हाई जंप मारनी है, फिर लॉन्ग जंप मारनी है, फिर घिसड़ के जाना है, फिर लेट के जाना है, हाँ यार ये गेम बहुत बढ़िया, मज़ा आएगा। हम्म, क्यों मज़ा आएगा? हमारी नेचर में ही आ गया है ये स्ट्रगल करना। <laughs> स्ट्रगल करके जीतेंगे तो मज़ा आएगा। हमें देखो तुम सब हार गए, मैं जीत गया। तो ऐसे ही गेम खेलने के लिए हाँ, इस संसार में भगवान ये जगत बनाते हैं। सारे अव्यय तथा यथा पृथ्वी, जल, अग्नि, वायु तथा आकाश एवं इन्हीं के साथ भौतिक पहचान की अवधारणा, बुद्धि, मन, भगवान की बहिरंगा, ये सब बहिरंगा शक्ति है। इसको बहिरंगा शक्ति भी है, जो मैं कह रहा था आपको अपरा शक्ति, ये बहिरंगा शक्ति भी है। हुँ? ये लोअर शक्ति मानी जाती है भगवान की। इसके ऊपर है अंतरंगा शक्ति। शाश्वत काल द्वारा निर्धारित स्थूल तथा सूक्ष्म अवयव को भोग करने वाला जीव अंतरंगा शक्ति का उपज है। और जीव कौन है? हम लोग कौन है? हम लोग अंतरंगा शक्ति की उपज हैं और हम लोगों को तटस्थ शक्ति भी कहा जाता है। अंतरंगा शक्ति की उपज है, इसलिए इस भौतिक शक्ति से हायर है, इसलिए इसको भोगने का प्रयास करते हैं। हुँ? होता है ना, कोई भी ताकतवर आदमी किसी कमजोर आदमी को भोगने का प्रयास करता है। उसी तरह से हम जीव इस प्रकृति के से ज़्यादा ताकतवर हैं। ये डेड मटेरियल है, मैटर है एक तरह से। हम सुपीरियर कॉन्शियसनेस रखते हैं, इसको भोगने का प्रयास करते हैं और वहीं पर हम मारे जाते हैं, क्योंकि हमें भोगना नहीं था, हमें इन वस्तुओं को भगवान की सेवा के लिए इस्तेमाल करना था। वास्तव में शाश्वत काल द्वारा निर्धारित इन स्थूल तथा सूक्ष्म अवयवों का भोग करने वाला जीव जो है अंतरंगा शक्ति के ऊपर है, जिसे इस जगत में या वैकुंठ लोक में रहने की छूट है। भौतिक यहाँ यानी कि यहाँ पे रहे या वैकुंठ में रहे, ये हमारी डिजायर है। कई लोग कहते हैं भगवान की इच्छा नहीं है प्रभु जी, मैं कोशिश करता हूँ ना, जब भी माला उठाने की कोशिश करता हूँ तो बीमार पड़ जाता हूँ।
जब क्लास अटेंड करता हूँ तो घर में कुछ हो जाता है। भगवान चाहते ही नहीं है कि मैं क्लास से सुनूं, भगवान के धाम में जाऊँ। शास्त्र कहते हैं जीव के पास टोटल छूट है कि वो कौन से जगत में रहना चाहता है। फिर आप कहेंगे हम यहाँ पे क्यों सड़ रहे हैं प्रभु जी? क्योंकि हमारी इच्छा अभी उतनी तीव्र नहीं है। हमारे अंदर फल्गु वैराग्य आता है, मरघट वैराग्य, शमशान भूमि में जैसे थोड़ी देर का वैराग्य आता है। इसलिए कभी-कभी हम थोड़ी देर के लिए कहते हैं सब बेकार है, भगवान उठा लेना, लेते कि नहीं, लेके क्यों नहीं जाता है। और फिर थोड़ी देर में हम लग जाते हैं कैलकुलेशंस में, जोड़ घटा में, बैंक बैलेंसेस में, सामान जोड़ने में, सजाने में इत्यादि में, सजने में। तो ये हमारा परमानेंट, भगवान भी जानते हैं कि अभी थोड़ी देर के लिए कह रहा है, जैसे ले जाने को बोलूँगा थोड़ी देर और, भगवान जी थोड़ी देर रुक जाओ जरा, एक आध प्रोजेक्ट रह जाए, घर वाले सेटल हो जाएं, ये हो जाए। भगवान भी लेने आ जाएं तो हम पाँच मिनट उनसे मांग ही लेंगे, भगवान पाँच मिनट दे दो, दस मिनट दे दो, दो दिन दे दो। हम्म? भगवान जानते हैं कि अभी परेशान है तो बोल रहा है, हम्म, कल फिर से वहीं जाके घुस जाएगा। हम्म? तो हमें छूट है दोनों जगत में जाने की। भौतिक जगत में जीव ठगनी अविद्या से छला जाता है, किंतु वैकुंठ लोक में वो किसी प्रकार के भ्रम के बिना सामान्य अवस्था में रहता है। यहाँ पर बहुत सारे ठग रहते हैं, ठगों के बीच में रहना चाहेगा कोई? हम्म, हम सोचते हैं पुलिस है, ये है, फिर भी लोग हमें ठगी देते हैं ना। यहाँ तो लोग चोर, उचक्के, डाकू, कई बार रक्षक भक्षक बनता है इस संसार में, लेकिन वास्तव में संसार में हर कोई ठगा जा रहा है। हाँ, यहाँ पर एक ठगने वाला किसी को ठग देता है, कहता है ओह मैंने उसको ठग दिया, हाँ, मैंने उसको चीट कर दिया, मैंने दो, दो रुपये का माल दो हज़ार में बेच दिया, इत्यादि इत्यादि। हम बड़े प्रसन्न होते हैं, ये नहीं जानते कि हम सभी ठगे जा रहे हैं। <laughs> हाँ, वो आपको एक, हमने एक प्ले किया था बहुत साल पहले, जिसमें एक व्यक्ति बचपन से ही अपनी पूंजी को एक अकाउंट में जमा करता रहता है, बचपन से ही हर महीने जो भी उसके पास आता है उसके सेविंग करता है, दो सौ रुपये, तीन सौ रुपये, किसी तरह काट काट के, पेट काट के, कैसे करके पूरी ज़िंदगी वो एक अकाउंट में जमा करता रहता है कि बुढ़ापे में इससे मैं कुछ करूँगा। और फिर अल्टीमेटली उसका हाथ पैर काम करने पड़ते हैं, बंद हो जाते हैं। साठ पैंसठ साल का हो जाता है, वो सोचता है कि देखूँ ज़रा मेरे अकाउंट में कितना बैलेंस है। और जब वो जाता है अपने नाम के हिसाब से वो अकाउंट अकाउंट डिटेल देखता है, पता चलता है तो उसमें कोई बैलेंस नहीं होता है। वो घबरा जाता है, पूरी लाइफ की कमाई कहाँ गई, मुझे किसने ठग लिया। वास्तव में उसने बचपन से लेके बड़े होने तक एक गलत अकाउंट में पैसा जमा कराया, अपने अकाउंट में ना करा के किसी दूसरे अकाउंट में पूरे जीवन भर पैसा जमा करता रहा। सोचिए कितना बड़ा लॉस है। हुँ? उसी तरीके से रॉन्ग बैंक अकाउंट में हम लोग भी इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, इसलिए हम लोग भी ठगे जा रहे हैं, क्योंकि ये धन, ये सब कुछ जो भी हमने अर्जित किया ये काम ही नहीं आएगा हमें अंतिम समय में, अगली यात्रा में। हाँ, हम यात्रा में जाएंगे, हम यात्रा के लिए पैसे जमा करते हैं कि नहीं? हाँ, और पता लगे जैसी यात्रा शुरू हुई नोटबंदी हो गई, नोट ही बदल गए, हमारे नोट बेकार हो गए। <laughs> उसी तरीके से हम कितना पैसा जमा कर रहे हैं और हमारी जो असली यात्रा होगी जीवन के मरण के समय, उस यात्रा में ये पैसा वेस्ट हो जाएगा। इसलिए रॉन्ग बैंक अकाउंट में हम जमा कर रहे हैं। हम्म? तो हम सब ठगे जा रहे हैं कि नहीं? और हमने सोचा हमने जीवन में कितनों को उल्लू बनाया, इसकी टोपी उधर घुमाई, क्या बढ़िया बिजनेस किया, हाँ, कितने अपने ऑफिस में सबको चीट करके ए रेटिंग ले आए, बोनस ले आए, ये कर दिया, वो कर दिया, न जाने क्या क्या कर दिया। अल्टीमेटली हम ठगे जा रहे हैं, हमें नहीं पता है। ये माया शक्ति इतनी मोहित करने वाली है, आदमी को पता ही नहीं चलता कि वो ठगे जा रहा है। नारायण परावेदा देवा नारायणांगजा, नारायणा परालोका नारायणा परामखा। सारे वैदिक ग्रंथ परमेश्वर से ही बने और उन्हीं के निमित्त हैं। हम्म? इसलिए भगवान कहते हैं वेदे से सर्वेर अहम एव वेद्यो वेदांत कृत वेद विद एव चाहम। Bhagavad Gita में ये सारे वेदों से मुझे जानना है, मैं ही वेदों का रचना कर, रचनाकार हूँ, बनाने वाला हूँ। तो इसलिए देवता भी भगवान के शरीर के अंगों के रूप में उन्हीं की सेवा के लिए है। ये देखिए बिल्कुल साफ भागवतम क्या बताती है आप हमको कि जितने भी देवता हैं, हम्म, देवा नारायण अंगजा, जितने भी देवता हैं वो भगवान के शरीर के अंगों के रूप में उन्हीं की सेवा के लिए, राइट। विभिन्न लोक भी भगवान के निमित्त हैं और विभिन्न यज्ञ भी उन्हीं को प्रसन्न करने के लिए संपन्न किए जाते हैं। ये यथार्थ पोजीशन है जो भागवत बता रहा है। ये बिल्कुल मैच करती है Bhagavad Gita के उस श्लोक से जिसमें भगवान कहते हैं क्या भोगेश क्या आम, कि सारे अहम भोक्ता हम यज्ञ तपसाम सर्वलोके महेश्वरम, उसमें भी यही बताया गया। हम्म, यहाँ भी ये बता रहे हैं कि सारे कार्य जो भी किए जाते हैं संसार में या किए जाने चाहिए वो भगवान की प्रसन्नता के लिए भगवान के अनुरूप अकॉर्डिंगली किए जाने चाहिए। सारे देवता भी इसीलिए बनाए गए हैं ताकि वो भगवान की सेवा करें अलग-अलग डिपार्टमेंट्स में। हम्म, इसीलिए उनको शक्तियां दी गई हैं देवताओं को। भगवान गीता में कहते हैं कि देवता भी जो देता है वो मेरे द्वारा ही देता है, देवता के पास अपना स्टॉक थोड़ी है। ही इज देवता is like a is like a wholesaler, जो कि कहीं फैक्ट्री से खरीदता है, या इज लाइक अ रिटेलर जो कि होलसेलर से खरीदता है। देवता के पास अपना स्टॉक थोड़ी है। देवता को जैसे चाहे वो सूर्य के देव हों, चाहे वो जल के देव हों, चाहे कोई भी देव हों, भगवान से शक्तियां मिलती हैं। हाँ, वो कोई सामान्य व्यक्ति नहीं होते हैं, क्योंकि बहुत ही स्पेशल व्यक्ति को ही तो पावर दी जाएगी ना।
हम्म? कोई व्यक्ति एमएलए बनता है, एमपी बनता है, प्राइम मिनिस्टर बनता है, उसको स्पेशल पावर दी जाती है, वो कुछ स्पेशल उसके अंदर कुछ तो स्पेशल होता है, तभी तो वो उस पोजीशन पे पहुँचता है। इसलिए देवता भी स्पेशल हैं, इसलिए उस पोजीशन पे पहुँचे हैं। हाँ, लेकिन भगवान कहते हैं यदि देवता की पूजा भगवान से संबंधित ना होके की जाएगी, उनकी शक्तियों के आधार पर की जाएगी, उनकी शक्तियों का फेवर लेने के लिए की जाएगी ताकि वो हमें भी कुछ दे दें, तो ये अविधि पूर्वक है, ये गलत हो जाता है। हुँ? ज्ञान के किसी भी ग्रंथ से नारायण का ज्ञान होना चाहिए। प्रभुपाद कह रहे हैं कि कितने सारे ग्रंथ हैं, यदि उसमें नारायण की नॉलेज नहीं है तो दैट इज़ रॉन्ग, वो ग्रंथ नहीं है फिर। हाँ, आजकल हम किसी भी पुस्तक को ग्रंथ बोल देते हैं, अन्यथा वह त्यागने योग्य है। ज्ञान की प्रगति का यही साधन है। परम पूज्य विग्रह नारायण है। पूजन के लिए देवताओं को नारायण से गौण स्थान प्रदान किया जाता है। हम्म? यानी कि जब हम पूजा करें तो यदि देवताओं को भगवान के बिल्कुल इक्वल लेवल पे रख दें, इक्वल लेवल पे पूजा कर दें, तो वो गलत पूजा हो जाएगी। हम्म? इसलिए उनको उनसे सेकेंडरी स्थान मिलना चाहिए। प्राइमरी स्थिति किसको मिलनी चाहिए? प्राइमरी स्थिति भगवान को मिलनी चाहिए। जैसे कि घर में कोई आए, हाँ, हमारे घर में जैसे माना हमारे ताऊ जी आए, ताऊ जी का बच्चा आया, बच्चे की पत्नी आई, सब लोग आए। आपने क्या किया, ताऊ जी का बच्चा और उसकी पत्नी की शादी नहीं नहीं हुई थी, आप बड़े एक्साइटेड थे, अरे तुम्हारी शादी, आओ आओ, आओ, कैसा रहा, कहाँ घूमने गए थे। और ताऊ जी वहाँ गेट पे ही खड़े रह गए। हमने दोनों अपने ताऊ जी के भाई को और उनकी वाइफ को अंदर ले आए, उनसे पूछ रहे हैं कैसा रहा, कहाँ घूमने गए। ताऊ जी वहाँ गेट पे ही खड़े रहे, ना तो पैर छुए ना किसी ने पूछा। गलत हो जाएगा ना। सत्कार तो आपने किया, लेकिन सत्कार करने की भी तो विधि होती है ना। पहले आपको बड़ों को पूछना पड़ेगा कि नहीं, और फिर आप छोटों को पूछेंगे। उसी तरह से यहाँ बता रहे हैं कि फर्स्ट यू हैव टू, हमें हम सबको पूजन के लिए देवताओं को नारायण से गौण स्थान प्रदान किया जाता है, सेकेंडरी, क्योंकि देवता तो विश्व के कार्यों की व्यवस्था में सहायक है। जिस तरह किसी राज्य के अधिकारी को आदर इसलिए मिलता है क्योंकि वो राजा से संबंधित है, है कि नहीं? राजा अगर किसी व्यक्ति को भेजता है मैसेंजर को, तो मैसेंजर भी कितना इंपॉर्टेंट हो जाता है। जैसे कि किसी पुलिस वाले को, नॉर्मल पुलिस वाले को, हवलदार को भी अगर आप थप्पड़ मार दो, हाँ, तो खाकी वर्दी छोड़ेगी नहीं आपको। हाँ, क्योंकि आपने वर्दी को मारा है, एक आदमी को नहीं मारा, क्योंकि वो व्यक्ति सरकार की उस कानून व्यवस्था से संबंधित है, इसलिए उसकी इंपॉर्टेंस है। उसी तरह से देवताओं की भी इंपॉर्टेंस इसलिए है क्योंकि वो भगवान से संबंधित है। यदि वो व्यक्ति को, उस हवलदार को नौकरी से सरकार निकाल देती है उसके गलत कामों की वजह से, और तब बाद में उसको आप थप्पड़ मारते हैं, तो कोई खतरा नहीं है। हम्म, क्योंकि अब वो वर्दी से कनेक्टेड नहीं है। इसलिए वो देवता जो भगवान से कनेक्टेड नहीं है उसकी भी सारी वैल्यू समाप्त हो जाती है। हम्म, ये समझने की बात है कि भगवान से संबंध ना होने, अगर यदि आप, इसलिए एक अपराध हम सुनते हैं कि भगवान के नाम को देवताओं के नमान, नाम के समान समझना या उनसे विभिन्न, देवताओं को भगवान से विभिन्न समझना या स्वतंत्र समझना कि देवता इंडिपेंडेंट एंटिटी है अपने आप में, वो अलग पूजनीय है, सारे ही भगवान हैं, सब बराबर हैं, ये सारे कथन वास्तव में अपराध है। हम्म, बिल्कुल अपराध है। ये इसी तरीके से है, मुझे नहीं पता, मैं तो घर की नई नई बहू आई हूँ, मुझे क्या पता तुम्हारे परिवार में इतने सारे लोग हैं, इतनी भीड़ है, चाचा ताऊ चाचा इसका फूफा इसका ये, मेरे लिए सब बराबर है। हाँ, उस बहू को अगले दिन निकाल दिया जाएगा, सभी नाराज हो जाएंगे उससे कि it is a duty और बहू की ड्यूटी है भैया, जानो भैया, पता लगाओ तुम्हारा परिवार है, ऐसे थोड़ी सब बराबर है। हम्म, किसी के पैर छूने हैं, किसी को आशीर्वाद देना है, सारे बराबर कैसे मान लोगी तुम? हाउ अनप्रैक्टिकल बहू हमारे घर में आई। हम्म, इसलिए हम भी ऐसा नहीं कह सकते क्योंकि जानकारी नहीं है, सब बराबर है जी, सब श्रद्धा की बात है जी, सब बराबर है जी। इस ये मूर्खता है, अज्ञानता है, ऐसा यहाँ पे बताया जा रहा है। हम्म, तो हमें यही सोच के यदि हम टहनियों को इसमें लिखा है, यदि टहनियों को हम पानी देने लग जाएं और जड़ को पानी ना दें तो ये पेड़ ज़्यादा दिन चलेगा नहीं। तो ये समझने की बात है कि सारी पूजा तपस्या यज्ञ वो भगवान के लिए होने चाहिए। हाँ, और सारे ग्रंथ जो वास्तविक ग्रंथ हैं वो वही ग्रंथ होने चाहिए जो भगवान की वर्शिप के बारे में बताएं। हम्म? नारायणा परो योगो, नारायणा परम तपः, नारायणा परम ज्ञानम, नारायणा परागति। सभी प्रकार के ध्यान योग नारायण की अनुभूति के लिए। बहुत सारे लोग <clears throat> अलग-अलग तरह का योगा कर रहे हैं, ध्यान लगा रहे हैं, मेडिटेशन कर रहे हैं, कोई शून्य पे लगा रहा है, कोई किसी लड़की पे ध्यान लगा रहा है, वो भी योगी है, वो भी ध्यान लगा रहा है। हम्म? कोई धन पर ध्यान लगा रहा है, कोई अपनी डिग्री पे ध्यान लगा रहा है। बहुत सारे लोग बहुत तरह का ध्यान मंत्र उच्चारण कर रहे हैं। कई लोग कई सारे मंत्रों को डेवलप कर लिया है, नए नए मंत्र आविष्कार कर लिए हैं। लेकिन यदि, इसलिए यहाँ बताया नारायण परो योगो नारायण परातन परम तपा, कि सारे योग तप इत्यादि नारायण की अनुभूति के लिए होने चाहिए, उनको समझने के लिए होने चाहिए, उनकी सेवा करने के लिए होने चाहिए। सारी तपस्याओं का लक्ष्य यही होना चाहिए, नारायण की प्राप्ति। दिव्य ज्ञान का संवर्धन नारायण की झलक प्राप्त करने के लिए है, और चरम मोक्ष तो नारायण के धाम में प्रवेश करने के लिए है। मोक्ष भी क्या है, कई सारे लोग मोक्ष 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 करके लगे हुए हैं। हम्म?
मोक्ष भी क्या है? भगवान के, नारायण के धाम में जाना ही वास्तविक मोक्ष है। धाम में जाना क्या, उनकी सेवा करना ही वास्तविक मोक्ष है। इसलिए सारे यज्ञ, तप, दान, कर्म जो भी है वो केवल भगवान के लिए होना चाहिए। हम्म? ये बड़ा ही <clears throat> रिवॉल्यूशनरी विचार लगते हैं आजकल के ज़माने में, जहाँ पर नॉलेज की कमी के कारण हर चीज़ को बराबर बोला जाने लगा है। मतलब तुम लोग बड़े कट्टर हो। हाँ, कई लोग कहते हैं इस्कॉन में ही नहीं जाएंगे, वो केवल कृष्ण की बात करते हैं। ऐसा थोड़ी होता है। कृष्ण ही से ये भी हैं, कृष्ण ही वो भी हैं। अब ये क्या बाकियों को छोड़ दें क्या? हुँ? तो इस तरह के जो साधारण विचार हैं, जैसे मैंने बताया उस बहू का एग्जाम्पल जो कहती है सब बराबर हैं, उससे काम चलता नहीं है। वी मस्ट नो, क्योंकि बोला गया है सारे शास्त्रों में, सारे धर्म एक ही भगवान है, सबका मालिक एक है, वो एक है ना, अब बाकी तो उसकी सरकार है, ये हमें समझना पड़ेगा। हुँ? तो इसलिए नारायण ही हर चीज़ का लक्ष्य होना चाहिए। भागवतम हमें ये सिखाता है। इसलिए कहते हैं भागवतम बिल्कुल प्योर ग्रंथ है, इसमें मिलावट नहीं है जरा सी भी कि चलो ऐसा भी कर लो, चलो ऐसा भी कर लो, चलो इसको भी पूछ लो। वो कहते हैं कि एक साधे सब सधे। यदि आप जड़ में पानी डालेंगे तो सब ठीक हो जाएगा। यदि कृष्ण की प्रसन्नता होगी तो सारे देवी देवता प्रसन्न होंगे। क्यों? क्योंकि वो भी कृष्ण की प्रसन्नता के लिए कार्य करते हैं। यदि आप कृष्ण को प्रसन्न करेंगे तो सभी देवता जरूर प्रसन्न होने चाहिए। कोई देवता अगर करप्ट है, कोई देवता यदि करप्ट हो जाता है तो वो बिगड़ सकता है इंद्र की तरह, लेकिन भगवान क्योंकि वो उसके अंडर तो है, छोटी सी शक्ति तो है, भगवान उसको निपट लेते हैं और भक्तों की रक्षा करते हैं। इसलिए घबराने की बात नहीं है, ठीक है। श्रील प्रभुपाद की जय, ग्रंथराज Srimad Bhagavatam की।